Welcome to banking process guys. आज के इस वीडियो में हम कंपेयर करेंगे SBI simply click and simply save RuPay card को। दोनों credit card के benefit, feature, fee and charges को हम एक्सप्लेन करेंगे और फाइनल डिसीजन पर आएंगे आपके लिए कौन सा credit card बेस्ट है शॉपिंग के लिए। हालांकि दोनों credit card बिगनर के लिए बेस्ट है और दोनों ही card में जो बेनिफिट है, फीचर है वो सिमिलर SBI card प्रोवाइड करता है, लेकिन दोस्तों कुछ बेनिफिट डिफरेंट है जिससे यूजर के माइंड में, जिनको credit card बनवाना है उनके माइंड में एक कंफ्यूजन क्रिएट हो जाता है कौन सा credit card हमारे लिए बेस्ट है, SBI का कौन सा credit card हमें बनवाना चाहिए। ऑनलाइन अगर आप शॉपिंग करते हैं, ऑनलाइन खर्चा आपका ज़्यादा होता है तो आप SBI simply click credit card के लिए जा सकते हैं। वही दोस्तों अगर आप ऑफलाइन स्टोर से शॉपिंग करते हैं, ऑफलाइन शॉपिंग करना आपको पसंद है एंड आपको रुपे कार्ड का बेनिफिट चाहिए, आप चाहते हैं कि UPI से credit card हमारा लिंक हो जाए, एनी मर्चेंट पर हम क्यूआर कोड के माध्यम से पेमेंट कर पाए, तो ऐसी स्थिति में आप simply save RuPay card के लिए ऑनलाइन अप्लाई कीजिए। दोनों credit card को बनवाने का डायरेक्ट लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर रहा हूं, आप घर बैठे SBI card के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। SBI simply click and simply save RuPay card के रिवॉर्ड प्रोग्राम को अगर हम देखें तो SBI simply click credit card में आपको 10x reward point इनके Exclusive Partner पर दिए जाते हैं। लाइक आप Cleartrip, BookMyShow, Food Panda, Urban Company, Lenskart dot com, Netmeds and जो भी इनके exclusive ब्रांड पार्टनर है वहां पर आप स्पेंड करते हैं तो आपको एवरी हंड्रेड रुपीज स्पेंड करने पर टेन reward पॉइंट दिए जाते हैं। इन exclusive ब्रांड पार्टनर के अलावा आप कहीं पर भी ऑनलाइन स्पेंड करेंगे, ऑनलाइन खर्चा करेंगे, सौ रुपए स्पेंड करने पर आपको फाइव reward पॉइंट का बेनिफिट होगा। इनके अलावा आप कहीं पर भी स्पेंड कीजिए, आपको हंड्रेड रुपीज स्पेंड करने पर एक reward पॉइंट का बेनिफिट होगा। वही दोस्तों इसके कंपैरिजन में आप simply save RuPay card के माध्यम से dining, movies, departmental store and groceries पर स्पेंड करते हैं, एवरी हंड्रेड रुपीज खर्च पर आपको टेन reward पॉइंट दिए जाएंगे। इनके अलावा आप कहीं पर भी स्पेंड कीजिए, वन फिफ्टी स्पेंड करने पर आपको वन reward पॉइंट का बेनिफिट होगा। दोनों credit card में reward पॉइंट का वैल्यू सेम है, एक reward पॉइंट की वैल्यू आपको 25 पैसे प्रोवाइड किए जाएंगे। जब आप फोर reward पॉइंट को कलेक्ट करेंगे तब जाके आपका एक रुपए बनेगा। SBI simply click credit card में आपको माइलस्टोन टारगेट कंप्लीट करने पर Cleartrip का वाउचर प्रोवाइड किया जाता है। एक साल में अगर आप एक लाख रुपए का खर्चा करते हैं तो आपको टू थाउजेंड का Cleartrip का वाउचर प्रोवाइड किया जाता है। बेसिकली Cleartrip आपको hotel booking, flight ticket booking की सर्विस देता है, तो ये वाउचर आप फ्लाइट टिकट, होटल बुकिंग में यूज कर पाएंगे। दो लाख रुपए आप खर्च करेंगे तो आपको एक और टू थाउजेंड का वाउचर Cleartrip का दिया जाएगा।
SBI simply save RuPay card में आपको माइलस्टोन टारगेट कंप्लीट करने पर कोई भी वाउचर का बेनिफिट नहीं होता है। लेकिन दोस्तों simply save RuPay card में आपको वेलकम बेनिफिट ऑफर किया जाता है। credit card मिलने के बाद में विद इन सिक्सटी डेज में आप टू थाउजेंड रुपीज को ऑफलाइन स्पेंड करेंगे तो आपको टू थाउजेंड रिवॉर्ड पॉइंट का बेनिफिट होगा। इन रिवॉर्ड पॉइंट को अगर आप रुपीज में कन्वर्ट करते हैं तो डायरेक्टली आपको फाइव हंड्रेड रुपीज का बेनिफिट मिल जाएगा। सेम टू सेम बेनिफिट आपको Simply CLICK Card में भी वेलकम बेनिफिट के तौर पर प्रोवाइड किया जाता है। यहाँ पर आपको फाइव हंड्रेड रुपीज का अमेजॉन का गिफ्ट वाउचर मिल जाता है। दोनों credit card के फ्यूल सरचार्ज बेनिफिट की बात करें तो वन परसेंटेज का आपको बेनिफिट होता है, लेकिन यहाँ पर एक कंडीशन है, आपका मिनिमम ट्रांजैक्शन 500 का होना चाहिए और मैक्सिमम ट्रांजैक्शन 3000 के अंडर। दोनों credit card के फी एंड चार्जेस की बात करें तो सिमिलर है, four hundred ninety nine rupees plus applicable taxes आपको joining and renewal charges pay करना होगा। लेकिन दोस्तों रिन्यूअल चार्जेस को वेव ऑफ कराने का term and condition criteria different है। Simply save RuPay card में अगर आपको रिन्यूअल चार्जेस को वेव ऑफ कराना है तो आपको एक साल में एक लाख रुपए को खर्च करना होगा, आपका रिन्यूअल चार्जेस वेव ऑफ किया जाएगा। वही दोस्तों आप Simply CLICK Credit Card का अगर रिन्यूअल चार्जेस वेव ऑफ कराना चाहते हैं तो ऐसी स्थिति में आपको एक साल में दो लाख रुपए का खर्चा करना होगा, तब जाके आपका रिन्यूअल चार्जेस वेव ऑफ होगा। लेकिन दोस्तों Simply CLICK Credit Card में आप टू लाख रुपीज का थ्रेशोल्ड कंप्लीट करेंगे तो आपको यहाँ पर डबल बेनिफिट हो जाता है। लाइक आपका रिन्यूअल चार्जेस वेव ऑफ होता है एंड आपको फोर थाउजेंड के Cleartrip के वाउचर भी मिलते हैं, ये आपको अलग से बेनिफिट मिल जाता है। अब दोस्तों credit card के आपको मैं उन फी एंड चार्जेस के बारे में बताने वाला हूं जो आपके ट्रांजैक्शन पर डिपेंड करते हैं। आप अगर card का यूज करके एटीएम से कैश मनी को लोड करते हैं, विड्रॉ करते हैं, तो आपको अपने ट्रांजैक्शन वैल्यू का 2.5 परसेंटेज का चार्जेस पे करना होगा, जो कि मिनिमम 500 आपको देना ही है। ओवर लिमिट आप यूज करेंगे, फॉर एग्जांपल आपके card की लिमिट एक लाख रुपए है, आपने 1000 को भी अगर ज्यादा स्पेंड किया है तो उस पर आपको 2.5 परसेंटेज का चार्जेस पे करना होगा एंड मिनिमम आपको 600 पे करना ही है। फॉरेन में ट्रांजैक्शन करेंगे card का यूज करके तो आपको 3.5 परसेंटेज का फॉरेन ट्रांजैक्शन पर चार्जेस पे करना होगा। और दोस्तों credit card का जो बिल जनरेट होता है उसका पेमेंट अगर आप टाइमली नहीं करेंगे तो आपको अपने आउटस्टैंडिंग अमाउंट पर चार्जेस पे करना होगा 3.5 परसेंटेज का, जो कि मंथली है। आपका जो भी बिल जनरेट होता है, फिर चाहे आप simply save RuPay card ले या फिर simply click credit card को ले, बिल जनरेट होता है, टाइमली पे करना है, बिकॉज आपका क्रेडिट स्कोर भी डाउन नहीं होता है एंड आपको चार्जेस भी नहीं लगते हैं। दोनों ही credit card के ऊपर आप एड ऑन credit card को इशू कर सकते हैं अपने फैमिली मेंबर के नाम से। credit card के डॉक्यूमेंट रिक्वायरमेंट की बात करें तो ये credit card बनवाने के लिए आपका identity proof, address proof, PAN card होना मैंडेटरी है और इनकम प्रूफ। हालांकि दोस्तों अगर आपका क्रेडिट प्रोफाइल बेहतर है तो इनकम प्रूफ का आपको रिक्वायरमेंट नहीं होगा। आपको SBI card बेहतर क्रेडिट प्रोफाइल पर भी credit card इशू करके देता है। दोनों credit card के बेनिफिट एंड फीचर को हमने एक्सप्लेन किया तो आपको ज्यादा benefit SBI simply click credit card में दिए जाते हैं। आप अगर ऑनलाइन शॉपिंग करते हैं तो यहाँ पर आपको काफी अच्छे बेनिफिट मिलते हैं। माइलस्टोन टारगेट कंप्लीट करने पर आपको Cleartrip के वाउचर भी मिलते हैं। लेकिन दोस्तों बात करें simply save RuPay card की तो ये SBI ने हाल ही में लॉन्च किया है रुपे वेरिएंट में यूजर के लिए, ताकि यूजर को UPI का बेनिफिट हो पाए। रुपे नेटवर्क का है, रुपे नेटवर्क में credit card है, आप एनी UPI से लिंक करके मर्चेंट क्यूआर कोड पर अपना पेमेंट कर पाएंगे। आपका जो भी अमाउंट डेबिट होगा वो आपके क्रेडिट लिमिट में से होगा। फिर जब भी आपका बिल जनरेट होगा तब आपको अपना रीपेमेंट करना होगा। रुपे credit card अगर आपके पास में अवेलेबल नहीं है, आपको रुपे नेटवर्क वाला credit card बनवाना है तो SBI simply save RuPay card आपके लिए बेस्ट है। आज ही आप घर बैठे अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपको ऑनलाइन शॉपिंग करना है, ऑनलाइन शॉपिंग में बेनिफिट चाहिए तो फिर आप simply click credit card को बनवा सकते हैं। दोनों credit card का डायरेक्ट लिंक आपको मैंने डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर लिया है आपकी हेल्प के लिए। आप घर बैठे SBI credit card के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। वीडियो अगर आपको बेहतर लगा हो तो एक लाइक कर लीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ में और हमारे चैनल Banking process को आप सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको ऐसे ही वीडियोज की इंफॉर्मेशन सबसे पहले मिले।